बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to our lecture nine of web designing and development on our YouTube channel TCW Academy. Video आगे बढ़ाने से पहले जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जिन्होंने नहीं किया, हमारे व्यूवर्स हैं, उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि तमाम वीडियोज़ आप तक पहुंचती जाएं, हमारा पूरा कोर्स आप तक पहुंचता जाए। आइए देखते हैं आगे हम क्या करने लगे हैं। अपने विजुअल स्टूडियो को ऑन करते हैं। आज का लेक्चर अपना, आज की फाइल, अपना फोल्डर ओपन करते हैं। अपना फोल्डर ओपन करके हम आज का नाइन्थ इसको ओपन किया। अपना अपनी यहाँ फाइल बनाते हैं, index dot H T M L. H T M L जिस तरह हम हर बार लिखते हैं, कंट्रोल शिफ्ट वन एंटर। आज हम जानेंगे कि हमने अपने डॉक्यूमेंट के अंदर, अपनी website के ऊपर हम इमेज कैसे लगाएंगे, अपनी किसी भी इमेज को कैसे लगाएंगे। सबसे पहले आपको यकीनी होना चाहिए कि आपकी जो फाइल है उसके अंदर कोई ना कोई इमेज जो आपने यहाँ पर फोल्डर ओपन किया है उसके अंदर कोई ना कोई इमेज ज़रूरी होनी चाहिए। ये देखें हमारे पास ये इमेज मौजूद है, ये हमारी फ़ाइल मौजूद है, ठीक। ये हमारे पास इमेजेस, हम इमेज लगाते हैं, उसके लिए क्या टैग हमें यूज़ करना है, I M G. ये हम इमेज का टैग हमने अप्लाई कर दिया है। जैसे कि मैंने बताया था अपने शुरू वाले लेक्चर्स में, उसका उनके लिंक्स भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बताया था कि कुछ होते हैं ओपनिंग ओपनिंग क्लोजिंग टैग, यानी कि उसकी ओपनिंग और क्लोजिंग टैग दोनों होते हैं। कुछ होते हैं सिंगल टैग, यानी कि उसके अंदर क्लोजिंग टैग नहीं होता, ओपनिंग टैग ही होता है, वही उसका क्लोजिंग टैग भी होता है। इमेज जो है हमारे पास ओपनिंग क्लोजिंग टैग से, यानी कि इसके कंसेप्ट से बाहर है, यानी कि एक सिंगल टैग है, जैसा कि बी आर और एच आर के tags मौजूद हैं हमारे पास। इमेज के अंदर हमने इमेज का पूरा लफ्ज़ नहीं लिखना। अगर आप notepad पर काम कर रहे हैं तो आपने इमेज का लफ्ज़ पूरा नहीं लिखना। Visual studiocode में तो आपको वो रिकमेंड कर ही देगा। इमेज के लिए हम I M G का जो है टैग यूज़ करते हैं। इसके बाद हमें सोर्स देना है कि हमारी इमेज का एड्रेस क्या है।
तो हमारी इमेज का एड्रेस है nine dot P N G. हमारी इमेज यहाँ पर ये देखें शो हो रही है कि आपकी ये इमेज है, आपकी इमेज का नाम ये है और डॉट के बाद पी एन जी उसकी एक्सटेंशन है। आप इधर से भी पता लगा सकते हैं। ये मैं इसके ऊपर कर्सर लेके गया हूँ अपना, और ये देखें हमारे पास ये उसने P N G file item type P N G उसने दे दी है, item type P N G file. और हमें यहाँ भी वो दे रहा है कि nine dot P N G, nine dot P N G आप लिखेंगे, कंट्रोल एस के साथ सेव करेंगे, गो लाइव जाएंगे। यहाँ पर देखें उसने हमें हमारे पास इमेज उसने लगा दी है। अब इसका साइज़ बहुत बड़ा है, हम इसके साइज़ को अपने हिसाब से एडजस्ट करेंगे कि हम अपने, अपनी इमेज का जो साइज़ है वो कितना रखना चाहते हैं। उसके लिए हम यूज़ करेंगे वही विड्थ का कंसेप्ट, या हम CSS के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल हम इससे इसके साथ यूज़ करते हैं, अपना विड्थ लगाते हैं इसके अंदर। मैं लिखता हूँ हंड्रेड, कंट्रोल एस के साथ सेव करता हूँ। ये देखें उसने, हमने विड्थ लगाई है तो उसने हाइट भी ऑटोमेटिकली उसने एडजस्ट कर दी है, लेकिन ये बहुत छोटी आ रही है। हम इसको ढाई सौ कर देते हैं, कंट्रोल एस के साथ सेव किया। यहाँ देखिए इसको मज़ीद बढ़ा लेते हैं, मैं इसको साढ़े तीन सौ करता हूँ। यहाँ देखें उसने हमारे पास इतना सा व्यू दे दिया है। हम मज़ीद अगर लगाना चाहते हैं तो हम मज़ीद भी लगा सकते हैं। अब यहाँ देखें अगर हम हाइट का टैग भी यूज़ करते हैं, अपनी मर्ज़ी से हाइट यूज़ करना चाहते हैं, अपनी मर्ज़ी से उसकी हाइट जो है वो करना चाहते हैं तो हम कर सकते हैं इजीली। मैं पाँच सौ कर देता हूँ, बल्कि दो सौ करता हूँ, कंट्रोल एस के साथ सेव करता हूँ। यहाँ देखिए उसने अपनी मर्ज़ी से, हमारी मर्ज़ी से उसने एडजस्ट कर दिया है। मैं अगर इसको भी तीन सौ करता हूँ कंट्रोल एस के साथ तो उसने पूरा एक, यानी कि यहाँ से भी उसने तीन सौ, हाइट भी उसने तीन सौ कर दी और उसने विड्थ भी तीन सौ कर दी है हमारे ऑर्डर के मुताबिक। अगर हम इसको वैसे ही रहने दें तो हमें वो ऑटोमेटिकली वो एडजस्ट कर देगा। इसके बाद हमारे पास ये एक फंक्शन है, एक प्रॉपर्टी है, ये हम क्यों यूज़ करते हैं, आल्ट का मतलब क्या है, ये है अल्टरनेट, यानी कि हम अल्टरनेट यूज़ करते हैं। क्यों?
इसके अंदर हमने लिखना क्या है, हमें क्या इसके अंदर हम एड्रेस लिखेंगे किसी इमेज का अल्टरनेटिव के तौर पर, या हम यूज़ करेंगे कोई वर्ड, या क्या यूज़ करेंगे, इसका क्या काम है वो हम जानते हैं। आप यहाँ पर कोई ना कोई वर्ड लिखेंगे, यानी कि मैं थंबनेल कंट्रोल एस के साथ लिखता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ये फ़र्क क्यों नहीं पड़ा वो भी बताता हूँ मैं। फ़र्ज़ करें किसी पब्लिक का, अपने यूज़र्स का कोई भी इशू हो जाता है, यानी कि उसका नेट स्लो है, सर्वर डाउन है, या फिर हमारे से हमसे हमारी इमेज का एड्रेस गलत दे हो चुका है। हम पीएनजी की जगह पीएन लिखते हैं, कंट्रोल एस करते हैं, यहाँ जाके देखते हैं, ये देखें हमारे पास यहाँ पर थंबनेल लिखा हुआ आ रहा है। यानी कि ये होता है इसलिए कि अगर हमारी पब्लिक का सर्वर डाउन है या हमसे एड्रेस गलत दे हुआ है तो हम हमारे पास जो इमेज है उसके ऊपर आ जाए कि ये जो इमेज है ये थंबनेल है या इसका नाम ये है, ताकि हमारी पब्लिक को ये पता हो कि ये है, यानी कि हमारी यहाँ इस इमेज की जगह पर जो इमेज है वो उसका title क्या है, वो है थंबनेल, या जो भी हम यहाँ पर लिखेंगे पिक्चर, कंट्रोल एस, ये देखें उसने पिक्चर कर दिया। ठीक, ये होता है यूज़ एसईओ के लिए, ताकि हमारी इमेज की एसईओ जो है वो अच्छी हो। अगर ना भी लिखना चाहें तो इससे कोई इशू नहीं है, आपकी इमेज तब भी लगेगी। देखें मैं इसको ख़त्म करके फिर चेक करता हूँ। अब उसने इमेज नहीं दी क्योंकि हमने अपना एड्रेस नहीं पूरा दिया हो। एड्रेस हमारा पूरा होगा, कंट्रोल एस के साथ सेव किया, ये देखें उसने इमेज दे दी है। लेकिन अगर हम आल्ट जी अपना आल्ट यानी कि कंट्रोल अपना ये सॉरी अल्टरनेट देते हैं तो हमारी इमेज की एसईओ अच्छी होगी। कंट्रोल एस। तो ये थी हमारी आज की इमेज का टैग हमारा आज का। तो आपको इंशाल्लाह समझ आई होगी अच्छी वाली। इंशाल्लाह मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।